हाई फ्रेंड्स आज हम बनाने वाले हैं इंडिपेंडेंस डे स्पेशल तिरंगा स्वीट तिरंगा हम सबको प्यारा है वैसे ही स्वीट भी प्यारा है ये बनाने के लिए हमें गाजर लौकी ये हम पिल निकाल कर कद्धू कस करके रेड़ी रखना है गाजर शुगर लौकी मिल्ट पोडर, गी, काजू, बादम, फुट कलर, इलाइची पोडर और दू हम एक पैन ले लेंगे, पैन में दो चमच गी लिया है इदर एक गी गरम होने के बाद हम कदू कस किया हुआ लौकी इसमें डालेंगे हम इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे हम दूसरी साइड में दूसरा पैन भी लिया है इसमें भी दो चमच गी डालकर गरम करेंगे दूसरा पैन भी लिया है एक गी गरम होने के बाद हम इसमें डालेंगे गाजर हम लोकी क्वाचा सा मिलाएंगे इसको उपर दकन रखेंगे और बीच बीच में गाजर को भी हम हिलाते रहेंगे लोकी फॉर्टी फॉर्सेंट कुको गया है अब हम इसमें डालेंगे फुल फैट वाला मिल्क एक कप हम दोनों में एक कप दूद डाला है इसके साथ साथ हम एक कप शुगर भी आड़ करेंगे हम दोनों आचा साथ मिक्स करेंगे और इसका उपर दकन भी रखेंगे पांच मिनट के बाद हम चेक करेंगे अचा सब मिक्स करेंगे और एक पांच मिनट के लिए इसका उपर दकन रखेंगे हम अब लौकी का भी हम चेक करेंगे यह भी आचा सब मिक्स करेंगे अब गाजर यह एटी परसेंट कूप हो गया है और एक पांच मिनट बेट करेंगे हम लौकी को भी चेक करेंगे लौकी को यह इसी तरह आचा सब मिक्स करेंगे लौकी में हम दो चमच मिल्क पोडर भी आड़ किया है मिल्क पोडर आड़ करने से लौकी का टेस्ट अच्छा लगेगा और क्रीमी क्रीमी रहेगा हम गाजर को एक बार चेक करेंगे हम इसमें एड़ करेंगे लौकी पोडर आदा चमच यह अच्छा मिक्स करके हम ग्यास बंद करेंगे हम एक प्लेट में तोड़ा गी डालकर हम इसको ग्रीस करेंगे गाजर का स्वीट हम इसमें ट्रांसफर करेंगे हम इसी तरह अच्छा सेट करेंगे अब हम चेक करेंगे लौकी इसमें भी हम यलेचे पाउडर मिक्स करेंगे इसके साथ साथ हमने तोड़ा अच्छा सब फूट कलर भी आड़ किया है ग्रीन कलर यह माचा सा मिक्स किया है हम पांस मिनिट तकन रखेंगे पांस मिनिट के बाद हम चेक करेंगे लौकी कभी स्वीट बन के हो गया है दूसरा प्लेट में गी डाल कर ग्रीज करेंगे लौकी स्वीट भी हम इसमें ट्रांसफर करेंगे यह भी आचासा स्वीट करेंगे हम हम तीसरा स्वीट मिल्क पॉर्डर से मावा बनाने वाले हैं इसके लिए हमने लिया एक चमच गी हाफ कप मिल्क तोड़ा गरम होने के बाद हम इसमें दो चमच शुगर भी आड़ करेंगे इसके बाद मिल्क पॉर्डर मिक्स करेंगे हम गैस लोपे रखेंगे यह आचा सा मिक्स करेंगे हम लम्स नए रहना चाहिए इसके लिए हम आचा सा मिक्स करेंगे यह दो मिनिट में बन के तयार हो गया है हम इसी तरह आच असम मिक्स करेंगे यह बनके हो गया है हम यह भी अलग प्लेट में की ग्रीज करके लेंगे कि हम यही प्लेट में ट्रांस्वर करेंगे अच्छा सेट करेंगे हम इत्री टफ्स की स्वीट बनाया है हम यह सेट करने के लिए दो गंटे टाइम लगेगा दो गंटे के बाद हम इसको काट के रड़ी रखेंगे दो गंटे के बाद हमने पिसेस में काट के ट्राइफ्रूट से गानिश किया है तिरंगा स्वीट बन के तयार हो गया है हैपी इंडिपेंडेंस टे फ्रेंट्स हैपी इंडिपेंडेंस